हेलो पोके ट्रेनर्स कैसे हो स्वागत है पोके स्टॉप के एक नए वीडियो में तो गाइज आज मैं आपको एक ऐसा तगरा अपडेट देने वाला हूँ कि आपका दिल खुश हो जाएगा तो गाइज आज का टॉबी की ये है कि अपडेट Pokemon Go का जो नया ये मत में जो अपडेट होने वाला है हर एक चीज मैं आपको बताने वाला हूँ कौन सा कौन सा इवेंट होने वाला है Community Day हाँ गाइज Community Day भी होने वाला है Date क्या है Spotlight Hour Date क्या है हर एक चीज मैं आपको बता दूँगा आपका कोई event, कोई community day, कोई shiny Pokemon मिस नहीं होगा इसके लिए आपको सिर्फ क्या करना है वीडियो को अंतक देखो आपको हर एक details मिल जाएगा और guys, अगर चैनल में नहीं हो तो चैनल को subscribe करके bell notification में प्रेस कर दो और वीडियो में एक like कर दो guys, हम लोग thousand subscriber के बहुत close है 1K subscriber complete हो जाएगा अगर आप जितने भी one day वीडियो को देख रहे हो, एक एक करके subscribe कर दो तब, ठीके तो guys, फिलाल के लिए कोई बात नहीं आप लोग subscribe कर दोगे, मुझे पता है तो guys, फिलाल के लिए आज का जो update है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीके तो देखो guys, पहले जो बताने वाला हूँ, कल कल बहुत ही special है, क्यों special है याद में रखो, कल होने वाला है Alolan Sand Stew, जो आप स्क्रीन में देख पा रहे हो, यस Pokemon का spotlight hour, अब यह timing क्या है timing में आपको बता देता हूँ local time 6 to 7 pm मतलब आप जिस भी country में spoof कर जो, उस country का 6 to 7 pm, आपको एक घंटे के लिए खेलना है, आपको Alolan Sand Stew मिल जाएगा, और guys अगर आप दिन में spotlight hour सिर्फ एक घंटे के लिए नहीं, तीन से चार घंटे के लिए खेलना चाते हो, तो कोई बात नहीं, description में आपको link मिल जाएगा, कि spotlight hour आप दिन में 4 times कैसे खेल सकतो ये वीडियो देखने के बाद, वो वीडियो देख लेना हर एक spotlight hour, community day आप सिर्फ एक बार नहीं, चार-चार बार खेल पाओगे, ठीके guys अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, जो next update तो guys, January 10 to January 16 एक event आने वाला है जिस event का नाम है, twinkling fantasy event, ठीके अब उस event में क्या होगा, वो मैं जब event आएगा, उससे पहले एक वीडियो में बता दूँगा, कोई tension नहीं और एक event आने वाला है उस event का नाम है guys crackling voltage event वो कब होगा, वो होगा January 27 to February 5 वो भी मैं आपको बाद में update दे दूँगा, अभी फिलाल के लिए guys, मैं बताने वाला हूँ, next कल तो एलोलन सेंस्ट्यू का spotlight hour होने वाला है, लेकिन उसके बाद कौनसा कौनसा Pokemon का spotlight hour होने वाला है, वो भी मैं आपको आज थोड़ा बहुत update दे देता हूँ ठीके, तो guys देखो January 10 को जिस Pokemon का spotlight hour होने वाला है, उसका नाम है Swillix, तो आप लोग स्क्रीन में देख सकते हो same timing आपको जाना है और shiny को पकड़ना है, उसके बाद जो होने वाला है January 17 जो Pokemon है, उसका नाम है Seedot आप लोग देख सकते हो स्क्रीन में अगर आपके पास नहीं है, तो specially January 17 को आपको जाना है और इस Pokemon का shiny version को पकड़ना है, ठीके उसके बाद देखो January 24 में जो Pokemon आने वाला है, इस Pokemon का मुझे नहीं लगता कि shiny form आया था जितना मेरा मतलब जानकारी है, अगर ये आया था तो आप मुझे comment करके बता देना कि guys हाँ ये Pokemon पहले ही डिलीज हो चुका है तो guys उस Pokemon का नाम है Tynemo, जो आप स्क्रीन में देख पार हो ये Pokemon का भी Spotlight Hour January 24 में होने वाला है इसके बाद जो Spotlight Hour होने वाला है वो Pokemon है Blitzel आप लोग स्प्रीन में देख पारे हो डेट है January 31 तो guys अभी आते हैं सबसे बरा इवेंट जो है Community Day तो guys अब देखो जो Community Day, First Community Day होने वाला है फिलाल के लिए Pokemon कौन सा है वो अभी तक मुझे पता नहीं चला है पता चल जाएगा तो कोई टेंशन नहीं सबसे पहले मैं वीडियो अपलोड कर दूँगा तो guys पहला जो Community Day होने वाला है वो है January 7 उस दिन एक Pokemon का Community Day होने वाला है अब कौन सा Pokemon है वो भी आपको पता चल जाएगा इसलिए क्या करो चैनल को जरूर सबस्क्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखना आपको हर एक अपडेट मिलता जाएगा तीके आप देखो और एक Community Day इस महिने में होने वाला है जो बहुत ही Special है guys आप लोग को पता है Classic Community Day क्या होता है जैसे 2022 में Classic Community Day में कौन सा कौन सा Pokemon आया था पता है जैसे बलबसौर ड्रेटिनी बहुत ही गाईज यह Generation 1 का Pokemon है जिसका Shiny version मिलना बहुत ही rare होता है तो गाईज January 21 में ऐसा यह Classic Community Day होने वाला है आप देखते हैं वो Charmander होगा या Squirtle होगा अब देखते हैं वो कौन सा Pokemon होगा वो भी अपडेट मैं आपको बता दूँगा लेकिन यह ध्यान से सुन लो इस महीने में दो Community Day होने वाला है January 7 में एक Normal Community Day और January 21 में जो होने वाला है वो है Classic Community Day कौन सा Pokemon आएगा हर कुछ अपडेट मैं आपको देता जाओंगा तो गाइस यह था वीडियो अगर यह information आपको अच्छा लगा तो वीडियो में एक लाइक कर देना चैनल में सब्सक्राइब और छोटा सा प्यारा सा कमेंट करके चले जाना तो गाइस चलो मिलते हैं नेक्स वीडियो में